हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में मोटरसाइकिल के जो फ्रेम होते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले हमने ऑलरेडी एक वीडियो डाला था जिस पे जिसमें हम फोर व्हीलर्स या उससे भी हेवी ड्यूटी व्हीकल्स के चेसिस फ्रेम के बारे में डिस्कस किया था। तो दोस्तों, जो चेसिस फ्रेम होता है वो किस लिए होता है? वो सभी जो पार्ट्स होते हैं उस पार्ट्स को होल्ड करने में, उस मतलब असेंबली करने में, तो उसके चेसिस से क्या आता है, सभी पार्ट हम उस पर असेंबल कर सकते हैं और एक रिजिड स्ट्रक्चर बना सकते हैं। और वो जो पूरा जो वेट आएगा वो चेसिस फ्रेम पे आएगा और चेसिस फ्रेम उसको सस्टेन करेगा। इसीलिए चेसिस बहुत ही इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है व्हीकल डिजाइन में। ये जो फ्रेम होता है ये सपोर्ट सभी सिस्टम को करता है। मतलब अगर बात करें आप suspension, seats, handle bars, fuel tank और इंजन, तो ये सभी कंपोनेंट्स को जो है ये जो फ्रेम होता है बाइक्स का, ओके, तो मोटरसाइकिल के जो इस फ्रेम है ये सब कंपोनेंट्स को ये सस, मतलब सपोर्ट करता है, ओके, और या उसको लोड उठाता है, ओके। अगर इसके बात करें तो इसमें जो ये अगर फ्रेम ये देख जो देख रहे हैं आप, यहाँ पे होता है एक स्टीयरिंग हेड ट्यूब। तो ये स्टीयरिंग हेड ट्यूब जो होता है वो स्टीयरिंग का जो इक्विपमेंट होता है उसको भी, स्टीयरिंग के इक्विपमेंट को वो यहाँ पे हम सपोर्ट दे सकते हैं या इसमें हम वो उसको असेंबल कर सकते हैं, इसलिए ये स्टीयरिंग हेड ट्यूब होता है। फ्रेम जो होते थे पहले वो स्टील के होते थे मैक्सिमम, अभी लेकिन हम अभी कैसे बढ़ रहे मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के हिसाब से या मार्केट के हिसाब से या रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम जो है अभी अपग्रेड हो रहे हैं। तो अभी जो चेसिस आते हैं वो ना कि स्टील में, स्टील में भी चेसिस है, लेकिन अब जो चेसिस है वो हम टिटेनियम में भी बना रहे, मैग्नीशियम में बना रहे, कार्बन फाइबर्स में भी बना रहे, और अगर देखोगे आप तो एल्यूमिनियम अलॉय भी होते हैं चेसिस फ्रेम के लिए। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स भी हम यूज करते हैं चेसिस या फ्रेम बनाने के लिए व्हीकल की। तो वो किस पे मतलब डिपेंड्स होता है, तो वो होता है रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से वो बनाते हैं और या प्रोडक्ट कितना हमें उस पर खर्चा करना पड़ेगा उसके हिसाब से। और अगर बात करें हम बाइक्स के हैंडलिंग्स के बारे में, तो बाइक्स की जो हैंडलिंग होती है वो आ, मतलब वो बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड्स होती है, जैसे कि सस्पेंशन ट्यूनिंग पे, वेट पे, टायर्स पे और उसकी स्ट्रेंथ पे और रिजिडिटी पे उसके ज़्यादा उस पर डिपेंड्स होती है बाइक्स की हैंडलिंग। तो स्ट्रेंथ और रिजिडिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है बाइक की हैंडलिंग के लिए। और ये स्ट्रेंथ और ये बाइक्स की हैंडलिंग हमें कौन प्रोवाइड करता है? ये एक फ्रेम प्रोवाइड करता है। तो मोटरसाइकिल के फ्रेम जो है वो चार पार्ट में हमने मतलब चा, चार टाइप्स यहाँ पे इंक्लूड किए। उसमें से पहला है backbone chassis, single cradle chassis, double cradle frame और पेरीमीटर चेसिस फ्रेम। तो स्टार्ट करते हैं बैकबोन चेसिस फ्रेम से। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो बैकबोन चेसिस जो फ्रेम होता है वो Hero Honda C C D hundred में आप देख सकते हो कि बैकबोन चेसिस फ्रेम यूज किया है। तो इसको हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो है आ, हमारी बॉडी में जैसा स्प्लाइन स्ट्रक्चर होता है ना, स्प्लाइन, वो जैसे वो, वो एक पार्ट को दूसरे पार्ट से कनेक्ट करता है, वैसे ही ये बैकबोन चेसिस है। तो ये फर्स्ट पार्ट को एंड पार्ट के हम ऐसा कनेक्ट कर देता है पूरा। और ये जैसे कि हमने देखा तो ये इम्पोर्टेंट पार्ट्स को होल्ड करता है बाइक्स के चेसिस, और इस पे इंजन भी अटैच होता है। तो इसको ज़्यादा बनाने में हमें आ, आ, मतलब उतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता है ये, और ये कॉस्ट इफेक्टिव चेसिस या फ्रेम होता है। तो ये उतना ज़्यादा टॉर्शनल रिजिडिटी प्रोवाइड नहीं करता ये फ्रेम, और इसमें ज़्यादा स्ट्रेंथ भी नहीं होता है। सेकंड टाइप की जो फ्रेम है वो है सिंगल क्रैडल फ्रेम। तो सिंगल क्रैडल फ्रेम आप यहाँ पे देख सकते हो, ये बहुत सारे व्हीकल में भी यूज़ होती है। तो इसमें T V S Star City, Honda C B Shine and Royal Enfield Classic 250 में ये ऐसे फ्रेम यूज़ होते हैं। तो इसमें अगर बात करें तो इसमें एक सिंगल फ्रेम होती है जो कि इंजन को सपोर्ट करती है। तो इस सिंगल क्रैडल फ्रेम को हम सिंगल डाउन ट्यूब भी कहते हैं और डायमंड फ्रेम भी कह सकते हैं। कॉमनली ये जो यूज़ होता है ये बजट फ्रेंडली मोटरसाइकिल में यूज़ होता है। दूसरा जो टाइप है वो है डबल क्रैडल फ्रेम। तो डबल क्रैडल फ्रेम ये ऐसा होता है, इसमें जो यूज़ होता है वो बजाज पल्सर 220F में यूज़ होता है। ये रॉयल इनफील्ड इंटरसेप्टर में 650 में भी ये ऐसे फ्रेम यूज़ होते हैं, मतलब डबल क्रैडल फ्रेम यूज़ होते हैं। तो इसमें जो है दो दो ट्यूब्स होते हैं जो कि इंजन को सपोर्ट करते हैं, ओके। और ये जो है सिंगल क्रैडल फ्रेम से थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं और रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं। जब हम सडनली ब्रेक लगाते हैं तब ये वो लोड जो आता है सडन लोड हेवी फोर्सेस, तो ये भी ये सस्टेन, ये फ्रेम सस्टेन कर लेता है। अगर बात करें चौथे फ्रेम की तो ये वो है पेरीमीटर एंड ट्रेलिस फ्रेम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फ्रेम जो है, और ये यूज किया जाता है Honda C B R one thousand R R and Bajaj Dominar four hundred and ये जो है ज़्यादातर जो ये ऐसे फ्रेम है ये आप के टी एम्स के बाइक्स में देख सकते हैं, पेरीमे perimeter and trellis frame, okay.
तो ये जो फ्रेम होता है इसको हम ट्विन स्पार फ्रेम भी कहते हैं कभी-कभी। और ये मतलब परफॉर्मेंस की जो बाइक है ये ऐसे जो फ्रेम्स होते हैं ये फर्स्ट चॉइस होती है परफॉर्मेंस बाइक के लिए, क्योंकि ये जो है ये हाई परफॉर्मेंस मोटरसाइकिल के एप्लीकेशन के लिए बेस्ट है या बहुत ही अच्छे सूटेबल है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।